जाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निनाद।
आज भारत के पवित्र, बड़े और महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक महाशिवरात्रि उत्सव है। आज साल की इस सबसे अंधेरी रात को शिव की कृपा का उत्सव मनाया जाता है। शिव जी, जिन्हें आदि गुरु या प्रथम गुरु माना जाता है और उन्हीं से यौगिक परंपरा की शुरुआत हुई थी। इस रात को ग्रहों की स्थिति ऐसी होती है कि मानव शरीर में ऊर्जा की शक्तिशाली ढंग से ऊपर की ओर ले जाता है। इस रात रीढ़ को सीधा रखकर जागरूक और सजग रहना हमारी शारीरिक और आध्यात्मिक खुशहाली के लिए बहुत ही लाभदायक है। अब आप भी सोच रहे होंगे कि कैसे, यकीनन आपके मन में भी कई सवाल इस वक्त उठ रहे होंगे। हर बार महाशिवरात्रि हम मनाते तो है, पर इसके पीछे का इतिहास और कथा शायद हम में से काफी लोग नहीं जानते होंगे कि आखिर महाशिवरात्रि मनाई क्यों जाती है और आखिर किस तरह मनाई जानी चाहिए। इन सब सवालों का जवाब जानेंगे आज के इस विशेष महाशिवरात्रि कार्यक्रम में। नमस्कार, मैं अक्सा वहीद अंसारी और आप देख रहे हैं INBCN NEWS, जिस बारे में हमें बताने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद है ज्योतिष आचार्य श्रद्धानंद मोहन महाराज जी। तो सबसे पहले महाराज जी, आपका INBCN NEWS में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सबसे पहले पहले हम जानना चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को अपना एक परिचय स्वयं दें।
देखिए, हमारा ज्योतिषाचार्य में विद्वत्ता है, वास्तुशास्त्र करते हैं, अंक शास्त्र करते हैं, साथ में मैं टैरो कार्ड मास्टर भी हूँ कि मैं टैरो कार्ड के द्वारा भविष्य कथन करता हूँ, जो हमारे बीसीएन में हो चुका है बहुत सारी बार। और रही बात, मैं सारे बीसीएन के दर्शकों को नव वर्ष की शुभकामनाएँ देता हूँ और हमारे इस महाशिवरात्रि के महापर्व का सारे दर्शकों को बहुत ढेर सारे दिल से अभिवादन प्रस्तुत करता हूँ। और देखिए, जहाँ पर अभी मैडम ने बहुत अच्छी बात बोली कि अपना मेरुदंड सीधा रखना है महाशिवरात्रि के दिन और उसके बारे में आपको बहुत लाभ होते हैं, इस बारे में चर्चा करेंगे। और देखो, रही बात महाशिवरात्रि, महाशिवरात्रि क्यों कहा जाता है? ऐसा है कि हमारे साल में बारह महीने होते हैं, बारह महीनों में हमारे बारह शिवरात्रि होते हैं, यानी हर मास के कृष्ण पक्ष के त्रयोदशी को शिवरात्रि माना जाता है। अब ये जो माघ मास का कृष्ण पक्ष का त्रयोदशी है, ये महाशिवरात्रि में माना जाता है, क्योंकि इसी दिन पे सतयुग में, सतयुग से पहले जो सतयुग था, शुरुआत था, जब ब्रह्मा और विष्णु का उद्गम हुआ था आदि पुरुष से, तब ब्रह्मा और विष्णु के मध्य में ऐसा कुछ हुआ कि मैं महान हूं या मैं महान हूं करके। तो उन्होंने क्या किया, उनके अंदर वाद विवाद चला। बहुत बहुत आदि आदि पुराणों में आदि बहुत आदि समय का कहानी है ये एक अपना पुराणों में। तो भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा में ये एक आर्ग्यूमेंट होता है या वाद विवाद होता है कि कौन महान है। तब उनके सामने क्या होता है, बहुत बड़ा अनंत, बड़ा अनंत, सबसे बड़ा लंबा, बिल्कुल बड़ा एक ज्योति स्वरूप प्रकट प्रकट होता है, नहीं लंबा खंबे जैसा ज्योति स्वरूप प्रकट होता है। तो भगवान ब्रह्मा और विष्णु, ब्रह्मा और विष्णु ये तय करते हैं, अगर ब्रह्मा इसका आदि ढूंढ ले, यानी ऊपर का भाग ढूंढ ले और भगवान विष्णु नीचे का भाग ढूंढ ले, जो पहले ढूंढेगा वो महान है करके। तो दोनों अपने अपने गति से ब्रह्मा ऊपर की ओर चलते हैं, भगवान विष्णु नीचे की ओर चलते हैं। तो वो जो ज्योति स्वरूप, ज्योति रूप होता है, ज्योति खंभा खंभा होता है, ज्योति प्रकाश में खंभे को ऊपर नीचे पूरा टोटल सालों साल, हजारों साल उनका जर्नी होता है ना, वो यात्रा करते हैं, फिर भी उनको पार नहीं मिल पाता। पता चलता है कि ये जो ज्योति स्वरूप है ये अनंत है, इसका आदि अंत नहीं है। तब वो विस्मय विस्मृत होके प्रार्थना करने लगते हैं वो ज्योति स्वरूप से, हे ज्योति स्वरूप, हे परमात्मा, आप जो भी है हमारे सामने प्रकट होइए, हमको आपका आदि और अंत पता नहीं चल रहा है, और आप कहाँ से शुरू, कहाँ से एंड, कहाँ खत्म होता, कहाँ समाप्त होता, हमको कुछ पता नहीं चल रहा, आप अपने आप को हमारे सामने प्रकट कीजिए करके। तब भगवान भोलेनाथ उनके सामने प्रकट होते हैं। बिल्कुल कर्पूर हमारे हमारे स्तोत्र में बोला जाता है, कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदम भवम भवानी सहितम नमामि। यानी भगवान भोलेनाथ उनके सामने प्रकट होते हैं, जो कर्पूर, कपूर का कैसा कलर होता है, कपूर का अपना बिल्कुल सफेद सफेद रंग के समान वो भगवान भोलेनाथ का रंग है, कर्पूर गौरम। करुणावतारम यानी जो करुणा के सागर है, करुणा के अवतार है, स्वयं दया के स्वरूप है। संसार सारम भुजगेंद्र, संसार है इस संसार को रचने वाले और इस संसार को, संसार से हमारे जीवात्मा को पार लगाने वाले। और भुजगेंद्र हारम जो भगवान नाग, नागेंद्र, नाग भगवान जिनके कंठ में माला बन के हैं, वो शिव शंकर को मैं नमन करता हूँ। भवम भवानी सहित नमा बोला तो जो भगवान शंकर और भगवान भगवान शंकर के अर्धांगी जो माता पार्वती, उनको मैं नमन करता हूँ। तो ये शिवरात्रि के दिन पे ऐसे ज्योति स्पिंड का, ये ज्योतिर्लिंग का, ज्योतिर्लिंग का उस दिन उद्गम हुआ था। एक्चुअली देखिए, और एक स्तोत्र बोलते भगवान शंकर का, आज शिवरात्रि का अपना पर्व है तो भगवान शंकर का स्तुति तो होना चाहिए थोड़ा। बोला जाता है, वंदे शंभु उमापतिम सुरगुरुम वंदे जगत कारणम वंदे पन्नगभूषम वरदरम वंदे पशुनाम पतिम वंदे सूर्यशांक वंदिनी वंदे मुकुंद प्रियम वंदे भक्त गणाश्रयम च वंदे शिवम शंकरम।
जी।
मतलब क्या है, जो उमा के पति हैं, जिनके तीन तीन नेत्र है, एक नेत्र में सूर्य है, एक नेत्र में चंद्र है और एक बीच का नेत्र अग्नि है, उस नेत्र वाले भगवान शंकर को जो भगवान, जो भगवान देवों के और असुरों के दोनों के गुरु हैं और परमपिता परमात्मा है, सबके चाह, सबके चहेते हैं और जो भगवान कृष्ण के प्रिय हैं, भगवान नारायण के प्रिय, उस, उन भगवान शंकर को मैं नमन करता हूँ। और एक भी बोला जाता है, वागर संपृक्तो वागर्थ प्रतिपत्तये जगता पितर वंदे पार्वती परमेश्वरो, यानी जैसे हमारा जो बोलना, यानी बैठो करके हम बोलते हैं, बैठो और के बोलना और बैठो करके उसका जो अर्थ है एक ही है। उसी प्रकार से भगवान शंकर और पार्वती अलग नहीं है, एक ही है। अर्थ, उसका शब्द और अर्थ का रूप ही भगवान शंकर और पार्वती है। इसी का उद्गम स्थान, उद्गम दिन का था जो महाशिवरात्रि के पर्व में मनाते पहला। दूसरा है महाशिवरात्रि क्यों मनाए जाते हैं, इसके पीछे क्या है? जब समुद्र मंथन हुआ अमृत के लिए, देवासुर दोनों वासुकी को, मेरु पर्वत को डाल के मंथन करते हैं समुद्र को। उस मंथन में से पहले उच्च पहले सबसे पहले अपना हाल हाल विष निकलता है, बाद में उच्च कामधेनु वगैरह निकलता है अमृत निकलने के पहले। तो जब सबसे पहले समुद्र मंथन में विष निकलता है, उस विषन विष को धारण करने के लिए कोई देव, देवी देवता में शक्ति नहीं रहता। तब भगवान भोलेनाथ दो आदि योगी है, जो जो परमात्मा सदा तपस्या में रत रहते हैं, जो मृड मृड है, सबसे कठोर है भगवान शंकर, वो आते हैं सामने आकर वो सारे विष को ग्रहण कर लेते हैं। तब वे जब विष को ग्रहण कर लेते हैं, तब माता पार्वती देखती हैं कि सारा अगर विष भगवान शंकर पी लेंगे तो उनके उदर में यानी उनके पेट में जाएगा। अगर सारा का सारा विष उनके पेट में गया, भगवान शंकर के अंदर भी एक सृष्टि रहता है, तो वो सारा सृष्टि खराब हो जाएगा, भस्म हो जाएगा करके। और अगर बाहर रखते हैं विष को, देवी देवता मर जाते हैं। तो उसीलिए माता पार्वती क्या करती हैं, भगवान शंकर के कंठ पे हाथ रख देती, इधर रोक देती विष को। वो विष को रोकने से ही भगवान शंकर को नीलकंठ कहा जाता है, यानी कि विष जाके यहाँ पे ठहर जाता है तो नील हो जाता है। तो वो एक संकेत है। और दूसरा कैसा है, भगवान शंकर जब विष पी लेते हैं तो उनको जगना है, जो विष पीता है ना सोना नहीं, देखो सांप जब कटता है ना सोने नहीं देते, इसी प्रकार से उनको सोने नहीं दिया जाता, उसीलिए उनके सामने वो समाधि में नहीं जाना चाहिए भगवान शंकर। हालाँकि भगवान है वो हजम कर सकते हैं, एक सांकेतिक है। अरे उनके सामने जो विष पीते हैं भगवान, सारे सृष्टि को अब इंद्र चंद्र यक्ष रक्ष यक्ष राक्षस गंधर्व किन्नर मनुष्य को जो बताते बचाते हैं भगवान शंकर, उस समय को उस दिन को सब लोग आनंदित होकर भगवान शंकर का भजन करते हैं, उनका नमन करते हैं, उनका स्तुति करते हैं। तो उस स्तुति करते हैं तो उसके लिए उनको भगवान शंकर को बोला जाता है कि नीलकंठ, श्रीकंठ, विषकंठ करे बोला जाता है। तो उनको एक आनंदित करने के लिए, उनको धन्यवाद बोलने के लिए भगवान शंकर को हम भजते हैं उस दिन और सोते नहीं, क्योंकि भगवान शंकर को सोने नहीं दिया जाता है, हम हमने भी सही नहीं सोना चाहिए। और इसमें तीसरा और एक अपना कथा है कि उसी दिन पे भगवान शंकर का और माता पार्वती का शादी हुआ था, विवाह हुआ था, उसीलिए धूमधाम से मनाया जाता है। और देखिए अभी आपने बोला कि भगवान शंकर, शंकर यानी मतलब क्या, पहली बात भगवान शंकर यानी जो अच्छा करते हैं, जो शुभ करते हैं लोगों का, उनको भगवान शंकर कहते हैं। और इसका शिव यानी मतलब क्या है? शिव यानी कल्याण, जो सारे समस्त संसार का कल्याण करते हैं। यानी एक बच्चा को एक हजार रुपए का, दो हजार का नोट दे दो, एक साल का बच्चा, वो बच्चा किसी को भी ले जाके दे देगा हजार रुपए का नोट, उसको भेदभाव नहीं करता, ये मेरा अंकल है, ये मेरा चाचा, ये मेरा पड़ोसी है, ये मेरा वॉचमैन, उसको नहीं दूंगा, ऐसे नहीं बोलेगा। हो सकता है दो हजार का नोट ले जाके वॉचमैन को दे दे। उसी प्रकार से भगवान शिव भी बहुत निर्मल स्वभाव के, भोले भंडारी, आशुतोष, आशुतोष ने कैसा बहुत जल्दी भक्तों पे तृप्त होते हैं। थोड़ा जल भी चढ़ा दिया, भगवान शंकर क्या बोलते हैं, तेरे को स्तुति नहीं आता मत कर, तेरे को फूल चढ़ाने नहीं आता कोई दिक्कत नहीं, तेरा फल नहीं है और तेरे पास पैसे भी नहीं है, सोने चांदी चढ़ाना कोई दिक्कत नहीं बेटा, कुछ नहीं आता कोई बात नहीं, सिर्फ बाबा बाबा करके मेरे पे जल चढ़ा दे, शिव बा शिव बा शिव बा कर मेरे पे जल चढ़ा दे, उसी में तृप्त हूं। क्योंकि भगवान शंकर को जल चढ़ाना अति आनंदित होते भगवान शंकर। भगवान शंकर आनंद अभिषेक में आनंद लेते, उनको जितना जल चढ़ाया गया उतना भगवान जल्दी तृप्त होते हैं, उसीलिए उनको आशुतोष बोला जाता है। और भगवान शंकर को भक्त पराधीन बोला जाता है, वो भक्तों के पीछे भागते हैं। और उन्नत उनके स्तोत्र में आता है उन्मत्त वेश प्रच्छन्न, यानी वो कभी भी भक्तों के पीछे पागल रहते हैं। ये मेरा भक्त, ये मेरा भक्त मेरे को जानता है, ये मेरा भक्त मेरे को बसता है, उसका कैसे भला करूं। ऐसे भगवान शंकर भक्त पराधीन है। उसीलिए भगवान शंकर भगवान विष्णु को देखो देवता पूछते हैं या मनुष्य पूछते हैं, भगवान शंकर को भूत भी प्रेसते हैं, प्रेत भी पूछते हैं, गंधर्व भी पूछते हैं, राक्षस भी पूछते हैं, असुर भी पूछते हैं, दानव भी पूछते हैं, और इंसान भी पूजा करते हैं, देव देवता भी पूजा करते हैं। और देखो भगवान शंकर का एक मैं बताता हूँ आपको, शिव से अभी आज शिवरात्रि का पर्व है तो ये जानना श्रेष्ठ है। कैसा है, कैलाश के अंदर आप देखिए भगवान शंकर का वाहन है नंदी, माता पार्वती का वाहन है शेर, शेर को और बैल को नहीं पड़ता।
हम्म। हम्म।
भगवान शंकर के दो पुत्र, एक कार्तिकेय और गणेश, कार्तिकेय का वाहन है अपना मोर, ठीक है, और भगवान गणपति का वाहन है चूहा, और भगवान शंकर के गले में एक सांप रहता है।
जी। हम्म।
अभी सांप चूहे को खा सकता है और मोर सांप को खा सकता है, यानी इतना कंट्रास्ट होने के बाद भी, बहुत अलग-अलग प्रकार से होने के बाद भी, भेदभाव होने के बाद भी एक साथ रहते हैं।
हम्म।
भगवान शंकर का महत्व है। और सब देवी देवता को चंदन किसको प्रिय है, किसको अष्टगंध प्रिय है, किसको सोना प्रिय है, किसको सुगंध प्रिय है, भगवान शंकर को भस्म प्रिय है। क्यों? इसके पीछे बहुत बड़ा तात्पर्य, अद्भुत तात्पर्य है। देखो, आप कोई चीज को कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी आप बर्फ बर्फ का गोला है, पिघला दो पानी होता है, पानी को पका दो उसको भाप बनता है, ठीक है। और उसी प्रकार से कोई चीज अपना पत्थर है या फिर मट्टी है, मट्टी को आप कोई रूप दे सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर सोना है, सोने को आप रूप जला के रूप देख सकते हो। अगर बहुत ज्यादा जला दिया जाए कोई चीज को, आखिर में बचता भस्म।
भस्म।
और इंसान जलने के बाद बचता क्या है?
भस्म।
आज के बस। तो भस्म अंतिम सत्य है। उसीलिए भगवान शंकर त्रिपुंड लगाते। त्रिपुंड यानी कैसे, ये तीन जो विभूत लगाते भगवान शंकर अपने माथे पे, त्रिपुंड है, सत रज और तमोगुण का प्रतीक है। और ये त्रिपुंड जो है, त्रिपुंड तीन इसका प्रतीक, यानी कल का, आज का और आने वाले कल का।
Past, present and the future. तो भगवान शंकर इन तीनों को, इन तीनों गुणों को समी समाहित करके वो बनते गुणातीत। गुणातीत है ये तीनों से परे, उसीलिए उनको भगवान शंकर बोला जाता है। कैसा रहता है? भगवान रुद्र आके तमोगुणी है, भगवान विष्णु आके सत्वगुणी है, भगवान ब्रह्मा ब्रह्मा आके रजोगुणी है, ये गुण में। लेकिन भगवान शंकर है गुणातीत है, वो गुणों के ऊपर है, उसीलिए सबको अपनाते भगवान शंकर। यह है भगवान शंकर का अपना शिवरात्रि का तात्पर्य।
मोहन जी, आपने इतना कुछ इतने अच्छे तरीके से बताया कि यकीनन जो मेरे मुझे तो ऐसा लग रहा है कि और भी बस सुनते ही जाए आपको, जो दर्शक भी देख रहे हैं आज इस महाशिवरात्रि के उस पर उनको काफ़ी कुछ जानने को मिला।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो ये आपने जो बताया महा-, महादेव के हर एक रूप को आपने बड़ी अच्छे से बताया। अब हम दर्शकों द्वारा जानना चाहते हैं कि इस दिन पूजा किस तरह की जाती है, क्योंकि जो दर्शक देख रहे हैं वो काफ़ी पूजा भी करते हैं और उन्होंने, उन्हीं से सवाल आते हैं कि किस तरह पूजा करनी चाहिए और इस दिन किन चीज़ों से हमें दूर रहना चाहिए।
बहुत अच्छा,
तो इस बारे में दर्शकों को आप थोड़ा बताएंगे कि किस तरह सही पूजा करें।
बहुत बहुत अच्छा प्रश्न है आपका, बहुत बढ़िया प्रश्न है। इसमें सारा का सारा सार छुपा हुआ है प्रश्न में। देखिए, सबसे पहली बात, भगवान शंकर का जो शिवरात्रि होता है, शिवरात्रि में उपवास किया जाता है। उपवास यानी कैसा, उसके दो अर्थ हैं। उपवास यानी जो अन्न ग्रहण नहीं करना एक सांकेतिक रूप है। उसमें सच्चा अर्थ क्या है उपवास यानी उप यानी नजदीक, वास यानी रहना, भगवान के नजदीक रहने का ही उपवास बोलते हैं, ठीक है। इसमें एक ऐसा है कि हम लोग उपवास यानी अन्न को त्याग क्यों किया जाता है। देखो, आपने बोला कि मेरुदंड को सीधा करते हैं, शक्ति का ऊर्ध्वगमन होता है करके बोला आपने, यानी ऊपर चढ़ते। इसका मतलब क्या है, भेद क्या है बताता हूँ। हमारे अंदर, हमारे शरीर के अंदर ना देखो दो नासिकाएं, ठीक है, एक सूरज और चंद्र है। इसमें एक ईड़ा और पिंगला बोलते हैं उसको, और एक होता है मेरुदंड जो हमारा बैकबोन होता है, स्पाइन, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर और एक होता है जिसको बोलते हैं सुषुम्ना नाड़ी। जब योगा हम प्रैक्टिस करते हैं, जो योग योगी लोग होते हैं उनके लिए ईड़ा पिंगला एक्टिव होता है चलने फिरने के टाइम पे, ऐसा बैठने के टाइम पे। जब वो समाधि लगाते हैं, ध्यान करते हैं, तब क्या होता है, ईड़ा पिंगला उनका जो लेफ्ट और राइट का जो श्वास नाड़ी वो बंद होता है, बीच का शुरू होता है, उसको बोलते हैं सुषुम्ना नाड़ी। और सुषुम्ना नाड़ी के अंदर ही होता है कुंडलिनी शक्ति। जब अन्न का त्याग करते हैं हम, मौन धारण करते हैं शिवरात्रि के दिन पे, और परमात्मा के नम, नमन में रहते हैं, परमात्मा का जाप करते हैं, ध्यान करते हैं, भजन करते हैं, तो इस दिन पे शिवरा महाशिवरात्रि का एक ऐसा सांकेतिक दिन होता है, ऐसा उसमें ऊर्जा रहता है कि ये अमावस के त्रयो त्रयोदशी के होने के चलते इसमें एनर्जी जो रहता है, ग्रेविटेशनल जो पुल रहता है, माया का जो एनर्जी रहता है इस धरती पे, जो माया जो इल्यूजन काम करता है, उस कम से कम रहता प्रभाव उसका। और इस रात को सुषुम्ना नाड़ी जल्दी से एक्टिव होता है। और जो लोग खाना कम खाकर या खाना बिल्कुल न खाते, उपवास फुल फल फ्रूट खाते हुए जो लोग उपवास करते हैं, उनका सुषुम्ना नाड़ी एक्टिव हो जाता है। इसी वजह से आज के दिन पे उपवास किया जाता है, अन्न जल त्याग, अन्न त्याग किया जाता है। अन्न नहीं खाना, चावल नहीं खाना। देखो, इस दिन पे अगर हम लोग उपवास करते हैं तो भगवान शंकर का विशेष कृपा प्राप्त होता है। हमारा उपवास करने से एक तो दो फायदे होते हैं।
प्राण शक्ति सुषुम्ना नाड़ी की ओर जाता है, ऊर्ध्वगमन होता है, सहस्रार चक्र तक का जाता है मूलाधार से, पहला। दूसरा, उपवास करने से देखो, आप कभी भी देखो, जो इंसान पेट भर के खा लेता, अच्छा डट के पेट भर के खाता, उसको नींद ज्यादा आता।
हम्म।
अगर आप उपवास के उपवास करते हैं, खाना कम खाते हैं या बिल्कुल आप फलहार पे रहते हैं, अन्न नहीं ग्रहण करते हैं, तो उस दिन नींद नहीं आता, आपको जगरा जा, जगराता करना है यार, रात को तो जागरण करते हैं हम लोग, जगते हैं पूरा रात, वो उपवास के लिए अपना उपवास करने से वो फायदा रहता है, ये शिवरात्रि में। और दूसरा कैसा है, ये उपवास करने से अपना ध्यान जल्दी लगता है और प्रभु का कृपा जल्दी मिलता है उपवास करने से, अन्न एक दिन त्याग करने से, और इसका मतलब बॉडी क्लींजिंग भी होता है अंदर से, ठीक है। रही बात अभी देखो, ये तो उपवास का महत्व हो गया, कैसे किया जाता है। देखो पहले सबसे बड़ी बात, जल्दी उठे सवेरे, हो सके जितना ब्रह्म मुहूर्त में उठने का कोशिश कर, नहीं हो पाता तो एटलीस्ट पाँच छह बजे उठ जाए, उठ के बिल्कुल नहा धो के बिल्कुल मस्तक पे त्रिपुंड लगाए, अपने दोनों हाथों पे त्रिपुंड है ना, विभूत लगाए, त्रिपुंड लगाए, और अपने इस चेस्ट पे अपने त्रिपुंड लगाए, लगाकर धोती पहने सफेद रंग का, रुद्राक्ष माला पहने, और भगवान शंकर का स्तुति करते हुए अपना भगवान शंकर घर में अपना दिया बत्ती करके जो भी करके भगवान शंकर का अगर शिवलिंग है, पिंड है, तो भगवान शंकर के शिवलिंग को पहले अशुद्ध जल से यानी शुद्ध जल से स्नान कराए, यानी अभिषेक करें, फिर पंचामृत तैयार कर ले। पंचामृत में क्या होता है, अपना दूध, दही, शक्कर, शहद और अपना दही होता है। तो अगर ये पंचामृत हम लोग ये करके पांच चीजें एकत्रित करके अलग अलग भी डाल सकते हैं, एकत्रित करके अगर हम भगवान शंकर के ऊपर डालते हैं, फिर बाद में उनके ऊपर बेलपत्र चढ़ाए जाते हैं। देखो बेलपत्र चढ़ाने का भी एक विशेष तरीका है। बेल बेलपत्र में दो होते हैं, बेलपत्र का एक तो मालूम है आपको तीन पत्ते रहते हैं, है ना। वो तीन पत्तों में जो चिकना भाग होता है बेलपत्र का, जैसा धारदार वाला भाग ऊपर रखना चाहिए, चिकना भाग अपने भगवान भगवान शंकर के ऊपर चढ़ाना चाहिए। तो वो बेलपत्र चढ़ाना चाहिए, फूल चढ़ाना चाहिए। फूल में कैसा, सफेद मंदार के फूल हो गए, सफेद रंग के फूल, क्योंकि भगवान शंकर भी सफेद रंग के, व्हाइट कर्पूर गौरम बोला जाता है उनको, व्हाइट सफेद रंग। तो वो जो सफेद रंग के फूल है भगवान शंकर को प्रिय हैं, वो चढ़ा है। और अपने कनर के फूल चढ़ा सकते हैं। और भगवान शंकर को केवड़े का जो फूल रहता है बिल्कुल भी नहीं चढ़ा है, क्योंकि केवड़ा ही था जो गलत उसने गवाही दिया था भगवान ब्रह्मा के टाइम पे, जो मैंने बोला कहानी बोला इस टाइम पे। तो केवड़ा भगवान शंकर को नहीं चढ़ता, केवड़ा का इत्र भी नहीं चढ़ाना चाहिए भगवान शंकर को, गलत होता है, बिल्कुल अप्रिय होता है। तो बेलपत्र चढ़ा सकते हैं। कई लोग दुर्वा भी चढ़ाते भगवान शंकर को, क्योंकि गणपति के उनके पिता हैं भगवान शंकर, तो बेलपत्र चढ़ाइए, धतूरा चढ़ाइए, धतूरे का फूल हो तो चढ़ाइए। सरसों के पेड़ का अगर फूल मिलता है तो वो चढ़ा सकते हैं सबसे अच्छा भगवान भोलेनाथ को। तो इतना चीजें चढ़ाकर अपना आरती बोलकर भगवान शंकर का, अगर आपको कुछ कोई पाठ आता है शिव सहस्त्रनाम बोल सकते हैं, वो नहीं आता शिवाष्टोत्तर बोल सकते हैं, वो नहीं आता शिवाष्टकम बोल सकते हैं, वो भी नहीं रुद्र रुद्र रुद्राष्टाशी बोल सकते हैं, रुद्र का पाठ कर सकते हैं, ये कुछ भी नहीं आता, कुछ भी नहीं आता, ओम नमः शिवाय बोल सकते हैं।
ये भी नहीं आता, आप सिर्फ भजन, माता बहनें जो जो बुजुर्ग हैं वो लोग कुछ नहीं आता, गांव के लोगों को कुछ नहीं आता, भजन गा सकते हैं। जय जय शंकर हर हर शंकर गंगाधर हर दीन दयाला, जय जय शंकर हर हर शंकर गंगाधर हर दीन दयाला। ये भजन गाने से भी भगवान आशुतोष जल्दी प्रिय हो जाते हैं, हम पे संतुष्ट हो जाते हैं, हम पे कृपा करते हैं। ये भी कुछ नहीं आता, सिर्फ भगवान शंकर का ऊपर जल भी चढ़ाएंगे उससे भी कृपा मिलता है, भगवान शंकर संतुष्ट हो जाते हैं। देखिए ये हो गया अपना भगवान शंकर का। करना क्या चाहिए, देखो और कई लोग घर में करते हैं पूजा, कई लोग शिवालय में जाते हैं। शिवालय यानी भगवान शंकर का सेपरेट अगर मंदिर हो तो बहुत अच्छा, जिसपे पिरामिड शेप मंदिर बना हो, भगवान शंकर का उसमें शिवलिंग हो, तो उधर जाके करें। पहले जल चढ़ाएं, फिर दूध चढ़ाएं, फिर पंचामृत होगा तो पंचामृत चढ़ाएं, फिर गन्ने का रस अवश्य चढ़ाए भगवान शंकर पे, उससे सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ठीक है। और देखो इसके अंदर और एक विशेष मैं बताता हूँ। अभी कैसा एक ज्योतिषी का प्रोग्राम है अपना, बहुत सारे लोग को शनि का ढैया हो, शनि का महादशा हो और शनि की साढ़े साती हो, वो लोग क्या करें, एक काली मिर्च और पांच काले तिल ले ले। अगर समझो ये सारी साढ़े साती में ढैया में किसको समझो बीमारी है, ऐसे बीमारी है, वात संबंधी बीमारी है, बड़े बड़े कैंसर, हार्ट का, किडनी का संबंधित बीमारी है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, एक काली मिर्च और पांच काले तिल लेकर भगवान शंकर का स्तुति करें। अगर आपको त्रयंबकम यजामहे है, जो मृत्युंजय मंत्र है, अगर वो आता हो तो वो बोल ले, वो नहीं आता हो तो मनी मन ओम नमः शिवाय बोल के अपने जो मन में प्रार्थना करके हाथ में जल भरकर वो तिल और अपना जो काली मिर्ची, एक काली मिर्ची भगवान शंकर पे जरूर चढ़ाए या उसको जल के लोटे में डाल के बिल्कुल चढ़ाए, तो इससे असाध्य रोगों से मुक्ति मिलता है और आपको जो पीड़ा है शरीर में उससे कम होता है और आपके बॉडी में कुछ नेगेटिविटी है वो दूर होता है। और भी एक आप कर सकते हैं, इसमें क्या कर सकते हैं, अपराजिता नाम का नीले रंग का फूल आता है, बिल्कुल नीले, बहुत सुंदर रहता है, नीले रंग का फूल रहता है। क्योंकि देखो ये जो शिवरात्रि है ना, एक तो अपना प्रदोष काल अपना त्रयोदशी के दिन आ रहा है, दूसरा मकर राशि में घटित हो रहा है, तीसरा शनिवार के दिन आ रहा है, चौथा शनि प्रदोष भी है इस दिन। अरे जो लोग इस दिन पे महाशिवरात्रि पे भगवान शंकर का पूजा करेंगे उनको अपने आप शनिदेव का कृपा मिल जाएगा। उसके अंदर भी अगर एक काले तिल, जल में काले तिल डाल के आपने अभिषेक किया, अपराजिता फूल चढ़ाए भगवान के ऊपर, अगर जल के अंदर थोड़ा सा काले तिल डाल दिए, एक काली मिर्च डाल दिया और एक अपराजिता फूल डाल दिया और एक बेलपत्ता डाल के अगर उस पानी से आपने भगवान शंकर को ओम नमः शिवाय बोलते, ओम नमः शिवाय बोलते अगर अभिषेक करते हैं तो उससे आपको अनगिनत फल मिलता है, अच्छा होता है, परमात्मा का पूर्ण कृपा प्राप्त होता है। साढ़े सात से भी आपको जो कष्ट होता है उससे मुक्ति मिलता है अपने को। और देखिए ये क्या रहता है, अपने भगवान शंकर का हम बेलपत्र चढ़ाते हैं। ये बेलपत्र चढ़ाने का पीछे कैसा रहता है? कई लोग पान चढ़ाते हैं जिनको मिलता ही नहीं बेलपत्र, वो पान चढ़ा सकते हैं। अगर उससे थोड़ा होता है ग्यारह चढ़ाइए, उससे ज़्यादा होता है एक सौ आठ चढ़ाइए। अगर जो बहुत सारे जिनको संपन्न है या जिनको वो मिल सकता है बेलपत्री, जिनको वो ले सकते हैं या उनको मिल जाता है, एक हज़ार आठ बेलपत्री अगर ओम नमः शिवाय बोलकर उस दिन चढ़ाया जाए, भगवान शंकर आपको मन में जो है, जो कामना है वो पूर्ण करते हैं और आपके कष्ट ज़रूर निकालते हैं, आपके कुल को तार देते हैं भगवान शंकर। आशुतोष इतने कृपा करते, इतने दया निधान है भगवान शंकर। अभी देखिए इसमें भगवान शंकर, भगवान राम, भगवान शंकर के अप्रतिम भक्त हैं। भगवान हनुमान जी भी भगवान राम के भक्त हैं। भगवान हनुमान जी आकर भगवान शंकर के ही अवतार माना जाता है, है भी। तो इधर कैसा है, जब भगवान शंकर को पूछा जाता है, माता पार्वती और भगवान शंकर बैठे रहते हैं कैलाश में, प्रभु सब लोग आपको बसते हैं, सब आपको बसते हैं, भगवान राम, भगवान हनुमान जी, ब्रह्मा, सब लोग आपको बसते हैं, आप किसका नाम लेते प्रभु, आप किसका ध्यान करते? तो बोलते भगवान शंकर बोलते हैं, मैं मर्यादा पुरुषोत्तम राम का बहुत दीवाना हूँ, मैं उनको बहुत मानता हूँ, मैं उनका भक्त हूँ, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम राम उनका लीला अपरंपार है, उनको मैं बहुत नमन करता हूँ, मानता हूँ कर। तो उसी उस दिन से भगवान शंकर क्या बोलते हैं, बेलपत्र के ऊपर, बेलपत्र के ऊपर इसमें दो दो प्रयोग है। पहला प्रयोग है, बेलपत्र के तीन पत्ते रहते हैं, पहले पत्ते पे ओम लिख दो, ये इस साइड वाले लेफ्ट वाले पत्ते पे शिव लिख दो, राइट वाले पत्ते पे आप राम लिख दो।
हम्म।
अगर वो अष्टगंध से या सफेद चंदन से लिखकर वो हम चढ़ाते हैं बेलपत्र पे, उससे अनंत कोटि फल मिलता है। वो भी नहीं होता, सिर्फ राम लिखकर भी अगर आप बेलपत्र चढ़ाते हो भगवान शंकर पे, उससे भगवान राम संतुष्ट होते हैं, भगवान हनुमान जी संतुष्ट होते हैं, भगवान शंकर तो संतुष्ट हो ही जाते हैं, तो अनंत गुना फल मिलता है अपने को। तो ये अपना शिवरात्रि के दिन पे ये छोटा आप प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैं इसमें इस महिमा में चले जाऊं शायद दस एपिसोड्स भी कम पड़े, क्योंकि भगवान शंकर का लीला और उनका अगर हम मैं बोलते जाऊं वर्णन करते जाऊं वो भी कम पड़ेगा अपने को।
हम्म। अपरंपार। बिल्कुल। तो दर्शकों, आपको महाराज जी ने काफी अच्छी तरीके से और बारीकी से एक-एक तथ्य समझाया कि हमें इस महाशिवरात्रि पे किस तरह पूजन करना चाहिए, किस तिथि में करना चाहिए और किन चीजों को हमें अवॉइड करना चाहिए।
इधर हम इधर हम और एक, और एक मैं रोकना चाहूंगा आपको, बिल्कुल रोकना चाहूंगा।
जी बिल्कुल।
देखो, हम अगर यहाँ पे उपवास करते हैं और जागरण जागरण करते हैं, कई लोग क्या करते हैं, अभी जागरण करना है, जगराता करना है, बैठ के कार्ड्स खेलते हैं, बुरा नहीं मानना, ये फैक्ट है ये।
बिल्कुल।
देखो, कई लोग कार्ड्स खेलते हैं, कई लोग लूडो खेलते हैं, कई लोग टीवी देखते हैं, हमें नींद नहीं जाना, कई लोग ऐसे बैठ के गप। उसके बदले अगर आप बैठ के जाप माला ले लो, उत्तरमुखी या पूर्वमुखी हो बैठ जाओ, आसन लगा लो, बैठ के भगवान का नाम स्मरण करो, नहीं होता हनुमान चालीसा पढ़ो, नहीं होता कोई भगवान का किताब पढ़ो, भगवान का कोई ग्रंथ पढ़ो, गीता पढ़ो, या कुछ भी ऐसा कुछ भगवान का पढ़ो, तो उससे आपको अधिक पुण्य मिलता है, आपके कष्ट कम होते हैं। और देखो इसमें क्या करना चाहिए, इसमें ईशित काल, ईशित काल की ईशित काल, निशित, निशित काल बोलते हैं। ये निशित काल में क्या होता है अपना, निशित काल में अगर भगवान शंकर का पूजा किया जाता है, उसका पुण्य फल, पुण्य प्रभाव ज़्यादा रहता है। रात के नौ बजे से लेकर सवेरे के यानी पहट के तीन बजे तक का अगर हम भगवान शंकर का जलाभिषेक करते रहेंगे तो उसको अद्भुत फल मिलता, अद्भुत हमारे कष्ट निकलते हैं और हमको उसका बहुत पुण्य का प्राप्ति होता है, हमारे कष्ट कम होते हैं। देखो, जो लोग अभी समझो रात के नौ बजे से लेके कंटिन्यूस चार, साढ़े चार बजे तक का सवेरे कोई पूजा नहीं कर सकता, कोई वृद्ध रहते हैं, कोई बीमार रहते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं, रात के नौ से ग्यारह बजे तक अगर बैठकर भगवान शंकर को जलाभिषेक करते हैं, भगवान शंकर का पूजन करते हैं, नाम स्मरण करते हैं, जाप करते बैठ के, तो उनको उसको भी बहुत अच्छा फल मिलता है।
हम्म।
और देखो, भगवान शंकर के जब मंदिर जाते हैं, भगवान शंकर के मंदिर के बाहर देखो भगवान नंदी बैठे रहते हैं, जो बैल होता है।
हम्म।
जो भगवान नंदी है ना, धर्म के प्रतीक है। धर्म है ना, राइटियस वे, तुम्हारा न्याय और राइटियस वे, यानी तुमको कैसे चलना है कैसे नहीं चलना।
हम्म।
अभी समझो भगवान शंकर अंदर बैठे भगवान, लेकिन उसके पहले आपको नंदी को पहले नमस्कार करना पड़ता, वो आपके द्वारपालक है। अगर आपने नंदी का गेट पास नहीं मिला तो भगवान शंकर का दर्शन नहीं होता है ना। मतलब क्या है, आपके जीवन में अगर धर्म है, आपके जीवन में सत्कर्म है, सही चलना, ज्ञान से, धर्म से, माता पिता के साथ, बीवी बच्चों के साथ, अपने भाई बंधुओं के साथ अगर धर्म से चलते हैं तो ही भगवान शंकर का प्राप्ति होता, उनका कृपा मिलता है। और भगवान शंकर के मंदिर जब जाते हैं, दर्शन करके जब हम बाहर निकलते हैं तो भगवान शंकर को भी याद रखना, जल चढ़ाने के बाद, आरती करने के बाद पूरा परिक्रमा कभी नहीं करते हैं, आधा ही परिक्रमा करते हैं। क्यों? भगवान शंकर जी शिवलिंग जो बोल रहे थे ना, ये शिवलिंग is nothing but the entire cosmos, entire galaxy, entire creation, तो पूरा ब्रह्मांड ही उसमें व्याप्त है। उसीलिए भगवान शंकर का बड़ा शिवलिंग कभी घर पे नहीं रखना चाहिए, क्योंकि उसका एनर्जी लेवल बहुत होता है। एनर्जी लेवल ज्यादा होने की वजह से उस पर जल का धारा दिया जाता है, क्योंकि जिसमें एनर्जी रहता है, it's something like a nuclear bomb.
हम्म।
अगर न्यूक्लियर बॉम्ब आपने इतना बड़ा कोई चीज, न्यूक्लियर एनर्जी को, सूरज को अपने घर में रखा है, हजार कोटि सूरज का उसमें शक्ति है शिवलिंग के, उसके ऊपर जल का धारा इसीलिए दिया जाता है दिन में एक बार कि तुम शांत रहो प्रभु, आप शांत रहो, आप हम पे कृपा करो करके।
हम्म।
जब हम प्रभु को शांत करते हैं, प्रभु का कृपा अपने को मिलता है। क्योंकि देखो सूरज अपने लिए बहुत जरूरी है, बहुत सही है, लेकिन सूरज के आपको कभी आप नंगी आँखों से नहीं देख सकते। उगता हुआ सूरज देख लेंगे, वो चमकता हुआ सूरज देखेंगे आँखें खराब होती।
बिल्कुल।
उसी प्रकार से भगवान शंकर में बहुत शक्ति रहता है, ऊर्जा रहता है।
बिल्कुल।
और भगवान शंकर का जो शिवलिंग होता है ना, वो शंकर और पार्वती यानी शिव शक्ति का एकत्र रूप है वो। It is it is creation and the supreme god in itself. उसीलिए भगवान शंकर को बोला जाता है सत्यम शिवम सुंदरम। सत्य जो है निरंतर सत्य, जो अटल सत्य है वो, शिवम यानी जो सबसे कल्याणकारी, सत्य नहीं है, सत्य तो बुरा भी होता है, लेकिन जो अच्छा सत्य है, जो परम सत्य कल्याणी वो, और सुंदर मैंने जो बहुत सुंदर है, बहुत मन को भाता है, जो आँखों को जो भाता है, वो सत्यम शिवम शंकरम सुंदरम।
हम्म।
तो ये माना जाता है। और इसमें कैसा है, अगर आप जागरण जागरण करते हो तो बैठ के ज़्यादा से ज़्यादा जाप करो, परमात्मा का याद करो, टीवी देखना या गेम खेलना ये अच्छी बात नहीं है। देखो अभी जो लोग करते हैं, गेट टुगेदर करते हैं, बड़े बैठ के हमको सोना नहीं, अच्छी बात है, लेकिन मेरा पर्सनल मानना ऐसा है कि बैठ के ज़्यादा ज़्यादा उस दिन को, ये दिन को पूरा लाभ उठाए, क्योंकि शिवरात्रि पे चढ़ाए हुआ एक एक बेलपत्र भी हज़ार बेलपत्र के समान है। शिवरात्रि पे बोला हुआ एक एक नाम भी हज़ार लाख नाम के बराबर उसका फल मिलता है आपको। और देखो शिवरात्रि के दिन हम लोग और क्या कर सकते हैं, और जो लोग देखो अभी उपवास करना चाहते हैं वो लोग क्या करना चाहिए, हो सके तो उस दिन अन्न का त्याग कर देना, अनाज नहीं खाए, कोई रोटी चावल नहीं खाए, फल फ्रूट खा सकते, दूध पी सकते हैं। अगर समझो जो रोगी है, जो शुगर के मरीज है, ठीक है, और जो असाध्य बीमारी से पीड़ित है, उनको खाना खाना जरूरी है। अगर खाना नहीं खाएँगे तो गलत होता। इसके लिए शास्त्र एक मान्यता देता है। देखो अन्न यानी क्या होता है, सबसे पहले अन्न यानी चावल होता है। अब देखो खाना कितना भी करो, जब तक आप चावल नहीं खाते ना, संतुष्टि नहीं होता।
बिल्कुल।
तो अन्न का एक रूप है, सबसे महान रूप है चावल, इसलिए अन्नपूर्णा बोला जाता है माता को।
चलो।
तो चावल अगर जिस दिन पे आपका शिवरात्रि है, जिस दिन पे आपका शिवरात्रि का व्रत है, पूजन है, उस दिन अगर आप चावल नहीं खाते हैं, बीमार से बीमार इंसान भी अगर चावल नहीं खाता, रोटी खाता है, बाजरे का खाता है, गेहूँ का खाता है या जवारी का रोटी खाता है, तो वो उपवास के श्रेणी में ही आता है। चावल का जिस दिन आप एक दाना नहीं खाते हो, वो समझ लेना आपने उपवास कर दिया उस दिन, शास्त्रोक्त होता है। ये बीमारों के लिए और जो लोग उम्र वाले होते हैं उनके लिए ये शास्त्र में बोला गया है, ये कर सकते हैं।
बड़ी अनोखी बात बताई आपने। तो जो महाराज ने बताया कि जिस तरह महाशिवरात्रि पर सिर्फ जागना ही महत्वपूर्ण नहीं है, मतलब आप जाग रहे हैं तो शिव जी की भक्ति में लीन रहिए। अनेक प्रकार के आपसे जो बन सके, आपको जो आता है उस करके भक्ति कीजिए, ना ही सिर्फ जागने के नाम पर आप अपने टीवी देख रहे हैं, ये सब कार्य नहीं कीजिए। तो महाराज जी ये तो रही किस तरह भक्ति करे, किस तरह महाशिवरात्रि को मनाए, किन चीज़ों से दूर रहे, ये बात। अब जब जहाँ बात आती है शिव जी की, तो पार्वती जी तो उनका तो जिक्र करना जरूरी ही है, क्योंकि शिव जी का एक अर्धनारीश्वर जो रूप आपने शुरुआत में कहा, तो हम चाहेंगे कि आप दर्शकों को उस रूप के बारे में बताएं, क्योंकि आज का जो माहौल है, जैसे हम देखते हैं कि महिलाओं के ऊपर कितने ही अत्याचार हो रहे हैं, और जैसे दिल्ली में अभी कितने हादसे हुए, महिलाओं के महिलाओं को काटा गया शव, अभी भी ऐसे कई सारे किस्से सामने आ रहे हैं। तो शिव जी के रूप में आप बताइए कि महिला का एक क्या अर्थ है, किस तरह शिव जी ने पार्वती जी के साथ जो उनको मान्यता दिया करते थे, वो अर्धनारीश्वर जो उनका रूप है, उसमें किस तरह आज लोगों को उनका ये स्वभाव प्रेरित करे।
वागर्थ संपृक्तो वागर्थ प्रतिपत्तये जगत पितर वंदे पार्वती परमेश्वरो, यानी जैसा अर्थ, शब्द और अर्थ अलग नहीं होता, सूरज और किरण अलग नहीं होता, पानी और पानी का ठंडक अलग नहीं होता, उसी प्रकार से भगवान शंकर और माता पार्वती एक ही है, पुरुष और शक्ति एक ही है। देखो अभी हम शिव बोलते हैं, ठीक है, शिव, शी जो होता है ई कार, ई कार आके स्त्रीलिंग याद रखना, और वो आके पुल्लिंग है, ठीक है।
जी।
अभी शी व से ई निकाल दो, शव हो जाता है।
श्योर, बिल्कुल। <laughs> बड़ी अनोखा बात, अनोखी बात बताई, ये तो शायद कोई, अ, काल, अ, कल्पना भी ना कर पाए इसकी।
देखो शिव, शिव यानी कि कल्याण करने वाला, शव यानी उसमें कल्याण नहीं है, यानी एक पुरुष के लिए उसकी जो स्त्री होती है वो शक्ति होती है, एक पुरुष के लिए उसकी जो स्त्री होती है वो लक्ष्मी होती है, सरस्वती होती है, ठीक है।
हम्म, बिल्कुल।
ऐसा समझो, बोला शास्त्र में बोला जाता है यत्र पूजंती नारी तत्र देवता निवासती, यानी जहां पे अपना स्त्रियों का पूजा होता है वहां देवी देवता निवास करते हैं। उसी प्रकार से हमारे हिंदू सनातन धर्म में विद्या की देवी सरस्वती होती है, शक्ति की देवी दुर्गा होती है और लक्ष्मी, ऐश्वर्य की देवी लक्ष्मी, यानी सारा का सारा जो अपना डिफेंस मिनिस्ट्री है, फाइनेंस मिनिस्ट्री है, एजुकेशन, सब स्त्रियों के पास ही, माताओं के पास।
हम्म, सब माता के पास, स्त्रियों के।
तो ये स्त्री शक्ति को जानना है, मान सम्मान देना है और उनको अपना समझ कर, अपना अपना मानकर उनको एक मान सम्मान देकर जो उस घर में भी चला जाता है, उस घर में अपने आप माता सरस्वती, माता लक्ष्मी, माता गौरी का आशीर्वाद होता है। देखिए ये हो गया ये, लेकिन इधर क्या है, जो आपने अर्धनारीश्वर का रूप बोला, ये अर्धनारीश्वर का रूप भगवान शंकर इसीलिए लेते हैं कि जब सृष्टि प्रलय होता है, ठीक है, जब अंत होता है ना, अपना सतयुग होता है, फिर त्रेता युग होता है, फिर द्वापर कलयुग होता है।
जी।
कलयुग के अंत में सब शून्य होता है, प्रलय होता है, प्रलय होकर डिस्ट्रक्शन होता है, डिस्ट्रक्शन होकर प्रलय हो गया, इट बिकम्स ए जीरो, यानी शून्य होता है, जिसको आप वैनिटी बोल सकते हैं, वैक्यूम बोल सकते हैं।
हम्म।
उस वैक्यूम में भगवान सारे देव देवता उसमें विलीन हो जाते हैं। आखिर में बसते कौन है? भगवान शंकर और माता आदिशक्ति परादेवी पराशक्ति माता पार्वती। तो ये एकत्र रूप आने का कारण क्या है, यानी प्रकृति और पुरुष। प्रकृति क्या होता है, ये सारा सारा संसार चराचर जगत जो आपको गैलेक्सीज ब्रह्मांड दिखते हैं, गैलेक्सीज, क्वाजार्स, अपने प्लैनेट्स, कॉमेट्स, गैलेक्सी सब दिखते हैं, वो प्रकृति है। हमारे धरती, हमारा जीव जंतु, हमारे पेड़ पौधे सब प्रकृति है। ये पुरुष कौन होता है? पुरुष आके उसके अंदर का एनर्जी है। जैसे धरती है, लेकिन धरती अनायास सूरज की ओर घूम रहा है, सारे सारे ग्रह चक्र सूरज के, वो कौन घुमा रहा है?
हम्म। बिल्कुल।
वही शक्ति लेने का शिव। वो शिव के शक्ति की वजह से सारा सारा चराचर शक्ति संचारित है, इसके वो शिव के वजह से अस्तित्व है। उसीलिए भगवान शंकर को जब हम शिव सहस्त्र नाम बोलते हैं, एक हज़ार आठ नाम बोला जाता है, उसमें सबसे पहला नाम आता है भगवान शंकर का ओम स्थिरस्थान हूँ। स्थिर यानी जो स्थिर है, जो कभी भी ठहरा हुआ है, जिसमें चंचलता नहीं है, वही शिव है।
हम्म।
उसीलिए देखो बड़े बड़े साधु जन, ये यति मुनि, बड़े बड़े तपस्वी शांत रहते हैं, आँखें बंद करके शांत रहते हैं, उनके देखो गंभीर रहता है। कोई भी भगवान देखो कभी भी शांत रहता है। वो अलग बात है कि कभी कभार भगवान शंकर नाचते हैं, भगवान विष्णु, भगवान कृष्ण भगवान नाचते हैं, वो अलग बात है, लेकिन उनका मूल स्वरूप देखना बहुत शांत बैठे रहते हैं, उसीलिए स्थिरता रहता है शिव में। और क्या है, ये जो हमारा हम जो बोलते हैं प्रकृति और पुरुष, शिव का नाम ही है प्रकृति और पुरुष। अगर जो इंसान भगवान शंकर को दिल से मानता है, उन्होंने हर इंसान के अंदर शिव का तत्व देखना चाहिए, शिव का रूप देखना चाहिए। हर जीव के अंदर शिव को देख के जो प्रेम करता है, ये भी भगवान शंकर का रूप है, ये भी भगवान शंकर का रूप है, तो उनको भगवान शंकर का अप्रतिम प्रेम मिलता है, अप्रतिम उनको कृपा मिलता है।
तो ये थी पूरी बात, हमने एक-एक तथ्य जाना और बहुत कुछ हमको जानने को मिला। अ, महाराज जी, मैं आखिरी बात ये जानना चाहती हूँ कि जैसे जो रुद्राक्ष होता है उसका भी बहुत महत्व होता है, काफ़ी लोग पहनते हैं, लेकिन देखा गया है कि अ, मैं ये चाहती हूँ कि जो युवा, युवा पीढ़ी है वो उसे पहनती तो है, आस्था के साथ पहनती है, लेकिन अ, उसका जो पालन है, मतलब उस उसे पहन कर जो आपको चीज़ें नहीं करना चाहिए वो भी करते हुए लोग दिखते हैं।
हाँ जी,
तो अ, जो दर्शक है उनको बताइए कि अ, रुद्राक्ष को पहनने के बाद आपको किन चीज़ों को नहीं करना चाहिए, उसका पूरा महत्व क्या है, क्यों पहना जाता है रुद्राक्ष?
बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए, सबसे पहली बात, रुद्राक्ष है क्या, ये समझ लीजिए पहले।
जी।
रुद्राक्ष एक पेड़ का बीज है, ठीक है, उसको रुद्राक्ष करके नाम क्यों आया, सबसे पहली बात। जब इसको देखो, अभी मैं बोलना चाहूँ ना, हमारे को दस एपिसोड भी कम पड़ेंगे, लेकिन मैं शॉर्ट में बताऊँगा, संक्षिप्त में।
जी।
देखिए, ये जो तारकासुर संहार हुआ, जब तार विद्युन्माली तीन तारकासुर के तीन पुत्र थे, विद्युन्माली, तारकाक्ष और जो उसका भाई था, तो उनका जब तीन उन्होंने आकाश के अंदर तीन एक गाँव बनाए, बड़े बड़े शहर थे, यानी बिल्कुल अपने एक एक महाराष्ट्र जितना बड़ा बड़ा गाँव बोल सकते हो उतना बड़ा बड़ा शहर बनाया। वो अंतरिक्ष में तैरते थे, धरती के ऊपर था वो, अंतरिक्ष में तैरता था। यानी एक सोने का था, बीच में पीतल का था, सॉरी ऊपर सोने का था, बीच में चांदी का था, उसके नीचे तांबे का था। ये तीनों को भी एक ही बाण से, और ये कैसा था, एक लाख साल में एक बार ये तीनों एक लाइन में आते थे। एक्सिस में जब घूमते थे इधर आकाश में, एक साल लगता था तभी एक एक श्रेणी में एक लाइन में आते थे।
हम्म।
उन तीनों शहरों को भी एक ही बाण से एक ही बार मारा जा सकता था, ऐसा वरदान था उन राक्षसों को। तो भगवान शंकर ही एक रहते हैं जो ये काम कर पाते। तो भगवान शंकर को प्रार्थना करते हैं, तो भगवान शंकर रथ, भूमि को रथ बनाते हैं, सूरज चंद्रमा को रथ का पहिया बनाते हैं, भगवान ब्रह्मा उनके सारथी बनते हैं, और जो मेरु पर्वत है वो उनका ये बनता है बाण, ये बनता है एरो बनता है, ये जब वो बनता है उनका, ठीक है। उनका एरो यानी उनका जो बाण है, बाण कौन बनता है? बाण भगवान स्वयं विष्णु बनते हैं, क्योंकि उतना एक second, fraction of a second में भेदने वाला शक्ति किसको होना, तो भगवान शंकर वो एरो बनते, बाण बनते, मारने वाले भगवान शंकर है। तो क्या होता है, ये जो तारकाक्ष विद्युन्माली उनका भाई रहता है, ये भगवान शंकर के अप्रतिम भक्त रहते हैं। अब भगवान शंकर के सामने चैलेंज क्या हुआ, एक तो राक्षस है, गलत है, उनको मारना है, तो भगवान शंकर को एक, एक जगह अपना कर्तव्य पूरा करना है, राक्षसों को मारना भी है, क्योंकि राक्षस है गुण से, देखो वरदान तो ले लेते हैं, शक्ति ले लेते हैं, ज्ञान उनमें निगेटिव रहता है, उसको गलत उपयोग करते हैं राक्षस है वो लोग, तो उनको दंड दंडित तो करना चाहिए, उनका अंत तो करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो भगवान शंकर आगे आते हैं, बाण मारते हैं, तो भगवान विष्णु उनको ऐसा भेजते हैं। तब क्या होता है, ये तीन जो नगरी बनाते हैं, ये तीन नगरी बनाने वाले एक आर्किटेक्ट रहते हैं वो जमाने के, जैसे हमारे आर्किटेक्ट रहते हैं, देवी देवताओं के आर्किटेक्ट, देव, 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 देवों के आर्किटेक्ट है विश्वकर्मा, राक्षसों के आर्किटेक्ट है मयासुर।
हम्म।
मयासुर नाम के राक्षस एक उस नगरी में रहते, सोने वाली नगरी में।
हम्म।
भगवान शंकर के आंखों में से आंसू आ जाता है, अरे मयासुर उसके अंदर है, मैंने मार दिया, ये तीन तो दुष्ट मरने दो, लेकिन मयासुर तो मेरा परम भक्त है, अच्छा इंसान है, वो नहीं मरना चाहिए करके।
हम्म। हम्म।
तो उनके आंखों में आंसू आता है, तो भगवान नंदी देख लेते हैं, अरे मेरे प्रभु के आंखों में आंसू आ रहा है, समझ जाते हैं। तो भगवान नंदी उस बाण से भी आगे जाके बता देते हैं, मयासुर बाण आ रहा है, उड़ जाओ उधर से करके।
हम्म।
तो मयासुर तो उड़ जाते हैं, लेकिन वो जो बूंद भगवान शंकर के आंखों में से गिरता है, धरती पे गिरता है, धरती पे गिरते के साथ ही वो बनता है रुद्राक्ष।
हम्म।
रुद्राक्ष ने भगवान शंकर का आंख, जो भगवान शंकर के आंख में से निकला, रुद्र अक्ष यानी आंख, रुद्र यानी भगवान शंकर, जिसको रुद्र के आंखों में से निकला, अश्रु निकला, वो अक्ष बना, वही बोलते हैं रुद्राक्ष। उस रुद्राक्ष में इतना शक्ति रहता है कि वो धारण करने से आपको बहुत शक्ति होती है, बहुत शक्तियां मिलती हैं, हेल्थ अच्छा हो जाता है, आपके पास आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है आपको, और विद्या बुद्धि मिलता है उससे, और जिनको नेगेटिविटी पकड़ता है उनको नेगेटिविटी दूर होता है। ये अलग अध्याय में हम देखेंगे कि कौन से कौन से रुद्राक्ष किस किस राशि वालों को कैसे कैसे पहनना, क्या क्या लाभ होता है। अगर मैं उसमें बोलूंगा तो उसमें एक घंटा लग जाएगा। तो अभी के लिए ये रुद्राक्ष ऐसा होता है। और देखो किन लोगों ने धारण करना चाहिए, किन लोगों ने नहीं धारण करना चाहिए। पहली बात, रुद्राक्ष जो धारण धारण करता है, शास्त्रों में तो बहुत नियम है, लेकिन एक आम जनता के लिए, एक आम मानस के लिए जो अपने को जैसा चल पाता है दुनिया के लिए, वैसे बताऊंगा मैं। रुद्राक्ष जो पहनता है, पहली बात तो उसको मांस मदिरे का सेवन नहीं करना चाहिए। रुद्राक्ष जो पहनता है, ठगी मारना, बार बार झूठ बोलते रहना। अभी देखो व्यापारम द्रोह चिंतनम, छोटा मोटा काम काज के लिए, दुकानदारी के लिए बोलते हैं, वो अलग बात है, लेकिन आप बड़े बड़े झूठ बोल के इसको फंसाना, ठगी मारना करते हो, गलत बात है। रुद्राक्ष पहनने के बाद नॉनवेज खाना, रुद्राक्ष पहनने के बाद आप दारू पीना, अगर समझो कोई लोग पहनते हैं, ठीक है, उनको निकाल कर पी के फिर बाद में अगर शुद्ध होके पहने तो अच्छी बात है, नियम है। और रुद्राक्ष पहनने वालों को कभी भी याद रखना, शमशान घाट अगर जाते हैं तो आने के बाद रुद्राक्ष को निकालकर उसको अपने दूध पानी से धोकर फिर से पहनना पड़ता है रुद्राक्ष को। और रुद्राक्ष पहनने वाले कम से कम दिन में एक बार, एक सौ आठ बार भगवान शंकर का नाम तो लेना ही चाहिए। अभी देखिए, रुद्राक्ष हम बोलते हैं, ये रुद्राक्ष में अलग एक मुखी आता है, दो मुखी आता है, पाँच मुखी, पंचमुखी, ये अलग अलग रहता है। लेकिन जो एक मुखी और दो मुखी रहता है, इसको विशेष मंत्र सिद्ध करके ही पहनने का विधान है, अन्यथा ना पहने उसके इफ़ेक्ट अलग हो सकते हैं, ठीक है। और देखिए, भगवान शंकर का हम पूजा करते हैं, इसमें आपके मन में आते रहेगा भगवान शंकर इतने सारे भगवानों के अवतार हुए, भगवान शंकर के क्या अवतार नहीं हुए? भगवान शंकर कभी अवतार नहीं लेते, भगवान शंकर के अंश अवतार लेते कभी। जैसे भगवान शंकर के सबसे पहले अवतार है काल भैरव, जिसको स्वर्ण भैरव मानते हैं। वो भैरव क्या करते हैं, सारे संसार को नियंता, पुलिस कमिश्नर, इस सारे संसार के ब्रह्मांड के पुलिस कमिश्नर है।
हम्म।
लॉ एंड ऑर्डर को देखते हैं। काशी नगरी जो है ना, काशी काशी नगरी भगवान भैरव के अंतर्गत ही है, ठीक है। और भगवान शंकर का दूसरा अवतार है रुद्र, जो अपना संहार करते हैं अंत में, वो रुद्र। उसका तीसरा, उनका तीसरा अवतार वीरभद्र, जो दक्ष ब्रह्म को श्रेष्ठ छेद किया तब वीरभद्र का अवतार है। और उनका पांचवा अवतार है भगवान शंकर का, जो अपना हनुमान जी का है, पवन पुत्र का है। वो बोलते हैं कि अपना ग्यारह ग्यारह रुद्र के अवतार है, छोटा ग्यारह। उसमें भी अपने बार बार शिवांश जन्म होते अलग है, लेकिन भगवान शंकर कभी अवतार नहीं लेते, उनके अंश ही अवतार लेते हैं।
तो बहुत धन्यवाद महाराज आपका, आपने इतनी सारी चीज़ें ऐसे ऐसे बताई। वक्त तो कम है काफ़ी, लेकिन ऐसे लग रहा है कि और भी बहुत कुछ जानना चाहिए। लेकिन महाशिवरात्रि जो है तो आपने जब दर्शकों को इतना कुछ बताया ही है तो आखिरी संदेश हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो दर्शक आपको देख रहे हैं इस महाशिवरात्रि के पर्व पे आप दर्शकों को क्या एक संदेश देना चाहोगे?
देखिए, महाशिवरात्रि में मैं यही बोलूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा भगवान शंकर का उपासना करें, आशुतोष है परमात्मा, दया के सागर है परमात्मा, उनके चरणों जैसे हमारे माता पिता को हम मानते हैं, वैसे भगवान शंकर और पार्वती इस संसार के सारे संसार के माता पिता है। ज़्यादा से ज़्यादा उनका ध्यान करे, उनका नाम ले, शिव चालीसा पढ़े, ओम नमः शिवाय का जाप करे, रुद्राष्टादि का पाठ करने तो शिव सहस्रनाम शिवाष्टोत्तर का पाठ करे। कुछ भी नहीं आता ओम नमः शिवाय बोलते रहे बैठ के एक घर के कोने में बहुत हो गया। लेकिन उस दिन देखो, उस दिन मांस मदिरा का सेवन नहीं करे शिवरात्रि के दिन, और बिल्कुल बाहर घूमना आवारागर्दी करना गलत है, अंडा मांस मच्छी खाना गलत है, बैठ के जुआ खेलना गलत है, बाद में टीवी देख मतलब जोर से टीवी लगा रहे, गाना सुन रहे, नाच रहे, गा रहे, वो गलत बात है, ठीक है। और उस दिन कैसा भगवान अपना नव शिवरात्रि के दिन आपने कभी भी अपने दोस्तों के साथ इसके घूम रहे, गाड़ियों पे घूम रहे ज़ोर ज़ोर से, वो सब ना करे, शांति बनाए रखे और अपने घर में बैठ के अपने माता पिता का सेवा करे, भगवान शंकर का भक्ति करे। और सबसे बड़ी बात देखो, बोलता हूँ मैं आपको, भगवान गणपति को जब बोला गया भाई तीन लोग घूम कर आओ, भगवान कार्तिकेय को बोला गया तीन लोग घूम कर आओ, दो जल्दी से तीन लोग घूम कर उसको हम आम देंगे या प्रथम पूज्य बनाएँगे। भगवान कार्तिकेय निकल के मोर पर बैठ के तीनों लोग घूमने के लिए गए, वो उनको शायद एक पंद्रह मिनट लगा रहेगा घूम के आने। भगवान गणपति बोलते हैं मेरे पास तो चूहा है, मैं किधर घूमूं। लेकिन वो ये देखते हैं कि ये संसार के पूरे नियंता है, संसार के पालन करता, सृष्टि करता माता पार्वती और मेरे पिता भोलेनाथ है, तो सारा संसार उन्हीं के अंदर है। तो क्या करते भगवान गणपति, माता पार्वती और भगवान शंकर के गोल बैठे रहते कैलाश में, उनके गोल गोल ही घूम रहे थे तीन बार। तो बोलते हैं बेटा तूने क्या किया, ऐसे क्यों किया? भगवान गणेश बोलते हैं माता और पिता आप दोनों ही मेरे संसार है और हर एक बच्चे का उनका माता पिता ही उनका संसार होता है। उनके माता पिता की वजह से, हमारे माता पिता की वजह से हमारा लालन लालन पालन पोषण होता है, हमारे बड़े होते हैं। तो भगवान गणपति क्या करते हैं, उनको ही तीन चक्कर लगा के बैठ जाते हैं। तो मैंने तीनों लोग का फेरा लगा दिया। तो भगवान शंकर बोलते हैं बेटा तूने बराबर का किया है, ये सही है तेरा ज्ञान करके। उस दिन से भगवान गणपति को प्रथम पूज्य बनाया जाता है।
तो इस महाशिवरात्रि पे हमने काफ़ी कुछ जाना और यकीनन आपको भी अब ये पता चल गया होगा कि इस महाशिवरात्रि को ऐसे व्यर्थ ना कीजिए, क्योंकि महाशिवरात्रि पे ये एक बहुत ही बहुत ही लाभदायक दिन है। मतलब इसकी इसकी जो ऊर्जा है वो कोई नहीं जान सकता, वो सिर्फ केवल महादेव और जो भी बड़े बड़े जो महादेव को पूज पूजने वाले लोग हैं वही जान पाएंगे।
भगवान।
आ, हम जितना चाहे इस शिवरात्रि पे जो चीज़ें हम करके भगवान का आशीर्वाद ले सके, ये हमारे लिए बहुत आ, हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी बात होगी। तो इस संबंध में हमने हमने काफ़ी कुछ जाना, जिसकी जानकारी हमने दी ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन महाराज जी से। तो आपका एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। यकीनन जो दर्शक देख रहे होंगे इस दिन का काफ़ी लाभ उठाएंगे। तो आप के लिए आज के इस महाशिवरात्रि के विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही, और अन्य खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए INBCN NEWS के साथ। नमस्कार।
जाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निना।